हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस YouTube channel Vishal Gautam 783 पर। आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूं 19 October 2022 के Daily Current Affairs के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लीजिए ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो डालूं सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए। आज की इस वीडियो की PDF फाइल आप इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं और ये PDF फाइल आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर भी मिल जाएगी। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए चलते हैं अपने टॉपिक की ओर। पहला क्वेश्चन है, दक्षिण कोरिया में आयोजित एक अवार्ड समारोह में दुनिया भर के शहरों में किस भारतीय शहर ने ग्रीन सिटी अवार्ड जीता है? तो इस क्वेश्चन का सही जवाब है ऑप्शन सी हैदराबाद। दक्षिण कोरिया में आयोजित एक अवार्ड समारोह में दुनिया भर के शहरों में एक भारतीय शहर ने ग्रीन सिटी का सम्मान अपने नाम कर लिया है। यह समारोह 14 अक्टूबर को किया गया था। प्रतियोगियों में हैदराबाद भी शामिल था। दुनिया के ग्रीन सिटी अवार्ड देश के एकमात्र शहर हैदराबाद को मिला है। इसके अलावा living green for economic recovery और इंक्लूसिव ग्रोथ की श्रेणी के लिए भी हैदराबाद को ही सम्मानित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने किस देश को हराकर क्रिकेट महिला एशिया कप 2022 जीता है? तो इस क्वेश्चन का सही जवाब है ऑप्शन ए श्रीलंका। भारतीय महिला क्रिकेट टीम ने एक बार फिर एशिया में अपनी दबंगई साबित कर दी है। 15 अक्टूबर को महिला एशिया कप 2022 का फाइनल मुकाबला भारत और श्रीलंका के बीच खेला गया। इसमें टीम इंडिया ने श्रीलंकाई टीम को 8 विकेट से बुरी तरह हराया है। श्रीलंका को हराने के साथ ही भारतीय महिला टीम ने एशिया कप के इतिहास में 7वीं बार खिताब जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा राज्य हिंदी में मेडिकल और इंजीनियरिंग की शिक्षा देने वाला पहला राज्य बना है? तो इस क्वेश्चन का सही जवाब है ऑप्शन ए मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश हिंदी में मेडिकल शिक्षा देने वाला देश का पहला राज्य बनने पर स्थानीय उत्कृष्ट उच्चतर माध्यमिक संगोष्ठी आयोजित हुई है। विधायक रघुनाथ सिंह मालवीय ने इसे प्रदेश सरकार का ऐतिहासिक निर्णय बताया है। इस अवसर पर विधायक रघुनाथ सिंह मालवीय ने कहा कि हिंदी में मेडिकल में पढ़ाई प्रवेश सरकार का ऐतिहासिक निर्णय है।
जिसका गृह मंत्री अमित शाह को मोतीलाल नेहरू स्टेडियम में एक कार्यक्रम के दौरान मध्य प्रदेश में चिकित्सा पाठ्यक्रम की हिंदी पाठ्य पुस्तकों का अनावरण करेंगे। अब जान लेते हैं मध्य प्रदेश के बारे में। तो मध्य प्रदेश राज्य की स्थापना 1 नवंबर 1956 को हुई थी और मध्य प्रदेश की राजधानी है भोपाल और मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं शिवराज सिंह चौहान और मध्य प्रदेश के राज्यपाल हैं गंगूभाई पटेल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने किस नदी पर भारत के पहले केबल सह निलंबन पुल को मंजूरी दी है? तो इस क्वेश्चन का सही जवाब है ऑप्शन बी, कृष्णा नदी। आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में कृष्णा नदी पर प्रतिष्ठित cable stay cum suspension bridge को केंद्र सरकार ने 30 महीने की निर्माण अवधि के साथ एक हज़ार बयासी दशमलव पाँच छः करोड़ रुपए की कुल लागत को मंजूरी दे दी है। केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने जानकारी दी कि पूरा होने के बाद यह पुल दुनिया में अपनी तरह का दूसरा और भारत में पहला होगा। पुल में संकर संरचनात्मक व्यवस्था इसे एक संरचनात्मक लाभ देगी और इसे किफ़ायती के साथ साथ सौंदर्य की दृष्टि से भी सुखद बनाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गृह मंत्री अमित शाह ने मध्य प्रदेश के किस शहर में राजमाता विजया राजे सिंधिया हवाई अड्डे के नए टर्मिनल भवन की आधारशिला रखी है? तो इस क्वेश्चन का सही जवाब है ऑप्शन सी, ग्वालियर। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने ग्वालियर के तत्कालीन शासक सिंधिया के विशाल जय विलास महल में प्रमुख मराठा कमांडरों के इतिहास को दर्शाने वाली एक गैलरी सह प्रदर्शनी का उद्घाटन किया है। शाह राजमाता विजया राजे सिंधिया हवाई अड्डे के टर्मिनल भवन और विस्तार की नींव रखने के लिए ग्वालियर में थे। महल में मराठा परंपराओं के अनुसार उनका स्वागत किया गया। शाह ने महल में संग्रहालय का दौरा किया और सिंधिया गायकवाड़, होलकर, नेवलकर, भोसले और पवार सहित मुख्य मराठा शासकों के इतिहास को दर्शाते हुए गाथा स्वराज की मराठा गैलरी का उद्घाटन किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एकमात्र राज्य कौन सा है जिसने 2022 की पहली और दूसरी तिमाही के लिए जल जीवन मिशन का लक्ष्य हासिल किया है? तो इस क्वेश्चन का सही जवाब है ऑप्शन बी, तमिलनाडु। आधिकारिक आंकड़ों के अनुसार तमिलनाडु एकमात्र राज्य के रूप में उभरा है जिसने जल जीवन मिशन के लिए 2022 Q1 और Q2 के लक्ष्य को हासिल किया है।
जिसमें अब तक 69.57 लाख घरों में नल कनेक्शन उपलब्ध कराए गए हैं। तमिलनाडु के 1.25 करोड़ घरों में से 69.57 लाख घरों को अब तक नल कनेक्शन मिल चुके हैं। तमिलनाडु में नल कनेक्शन वाले परिवारों का प्रतिशत 55.63 प्रतिशत राष्ट्रीय औसत 53.96 प्रतिशत से अधिक है। केंद्र सरकार द्वारा 2022 के लिए Q1 और Q2 के लिए निर्धारित लक्ष्य तमिलनाडु में 12.1 लाख नल कनेक्शन था। अब जान लेते तमिलनाडु राज्य के बारे में। तो तमिलनाडु राज्य की स्थापना 1773 में हुई थी और तमिलनाडु राज्य की राजधानी है चेन्नई और तमिलनाडु के मुख्यमंत्री हैं एम के स्टालिन और राज्यपाल हैं R N Ravi. Next question है, किस संस्थान ने यूनिसेफ के साथ मिलकर लैंगिक समानता को बढ़ावा देने की घोषणा की है? तो इस क्वेश्चन का सही जवाब है ऑप्शन ए, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद ने महिला और लड़कियों के सशक्तिकरण तथा क्रिकेट के जरिए लैंगिक समानता को बढ़ावा देने के लिए यूनिसेफ के साथ गठजोड़ किया है। यह भागीदारी ऑस्ट्रेलिया में होने वाले आगामी टी ट्वेंटी विश्व कप से शुरू होगी, जिसमें भाग लेने वाले सभी 16 देश क्रिकेट चार गुण कोचिंग क्लिनिक का आयोजन करेंगे। इसमें से प्रत्येक में 40 बच्चे भाग लेंगे। इन क्लिनिक में बच्चे लैंगिक समानता के बारे में सीख लेंगे और साथ ही क्रिकेट के अपने नायकों से भी मिलेंगे। इन कौशलों में नेतृत्व, समस्या समाधान, आत्मसम्मान, बातचीत, सहानुभूति, निर्णय लेने, टीम वर्क और लक्ष्य निर्धारण शामिल हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने संविदा भर्ती को समाप्त कर दिया है? तो इस क्वेश्चन का सही जवाब है ऑप्शन ए, केरल। ओडिशा में जितने भी संविदा कर्मचारी थे उन सभी को अब परमानेंट कर दिया गया है। ओडिशा राज्य सरकार ने पूरी तरह से संविदा भर्ती को पूरी तरह से खत्म कर दिया है। ओडिशा राज्य में लगभग सत्तावन हजार कर्मचारियों को परमानेंट कर दिया गया है। अब ओडिशा दिवस या उत्कल दिवस 1 अप्रैल को मनाया जाता है। अब जान लेते हैं उड़ीसा राज्य के बारे में। तो उड़ीसा राज्य की स्थापना 1 अप्रैल 1936 को हुई थी और उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर है। उड़ीसा के मुख्यमंत्री हैं नवीन पटनायक और उड़ीसा के राज्यपाल हैं गणेशी लाल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश ने गर्भवती महिलाओं पर पुनर्विवाह प्रतिबंध हटा दिया है? तो इस क्वेश्चन का सही जवाब है ऑप्शन बी, जापान।
जैसे मान लीजिए जापान में किसी महिला ने तलाक लिया और वो उस समय गर्भवती यानी प्रेग्नेंट है, तो वो अगले 100 दिन तक पुनर्विवाह नहीं कर पाती थी, तो इस प्रतिबंध को अब हटा दिया गया है। जापान ने गर्भवती महिलाओं पर पुनर्विवाह प्रतिबंध हटा दिया है। अब जापान जो देश है इसकी राजधानी है टोक्यो और जापान की मुद्रा है येन और जापान के प्रधानमंत्री हैं फुमियो किशिदा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय नौसेना नौकायन प्रतियोगिता किस राज्य में आयोजित होगी? तो इस क्वेश्चन का सही जवाब है ऑप्शन सी केरल। अब केरल जो राज्य है इसकी स्थापना 1 नवंबर 1956 को हुई थी और केरल की राजधानी तिरुवनंतपुरम है। केरल के मुख्यमंत्री हैं पिनाराई विजयन और केरल के राज्यपाल हैं Arif Mohammad Khan. Next question है, इंटरपोल की 90वीं महासभा की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो इस क्वेश्चन का सही जवाब है ऑप्शन ए भारत। इंटरपोल की स्थापना 7 सितंबर 1923 को हुई थी और इंटरपोल का मुख्यालय लियोन फ्रांस में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत मछली उत्पादन के मामले में विश्व में किस स्थान पर है? तो इस क्वेश्चन का सही जवाब है ऑप्शन बी तीसरे स्थान पर। केंद्रीय मत्स्य पालन, पशुपालन और डेयरी राज्य मंत्री डॉक्टर एल मुरुगन ने हाल ही में कहा है कि मछली उत्पादन के मामले में विश्व में भारत चीन के बाद तीसरा सबसे बड़ा मछली उत्पादक और दूसरा सबसे बड़ा जलीय कृषि देश है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हमने जाना 19 October 2022 के Daily Current Affairs के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कर देना।